computer graphics के लेक्चर में जब आप शुरू करेंगे टॉपिक modeling and rendering, तो उसको, उस टॉपिक को शुरू करने के पहले आप कुछ टॉपिक्स को या कुछ टर्म्स को पहले सीखेंगे। और सबसे पहले आज के लेक्चर में आपको सीखना है कर्व क्या होते हैं। स्क्रीन पे आप देखिए हमने टॉपिक लिख रखी है पहले से, कर्व क्या होते हैं, और इसके डेफिनेशन है कि a curve is an infinitely large set of points. कोई भी कर्व जो होता है वो infinitely large set of points होते हैं। Each point has two neighbours, हर एक पॉइंट के जो है दो नेबर्स होते हैं, एक्सेप्ट एंड पॉइंट्स। यानी अभी आपको डायग्राम बना के दिखाएंगे कि हर एक पॉइंट के दो नेबर्स होते हैं कर्व में, एक्सेप्ट एंड पॉइंट्स, यानी इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट को छोड़कर बाकी जितने भी बीच में पॉइंट्स होंगे सबके दो दो नेबर होंगे। उसके बाद है some curves have no end points, कुछ कर्व का जो है एंड पॉइंट्स नहीं होता है, जैसे either because they are infinite, या तो इन्फिनाइट होते हैं, जैसे लाइन वगैरह है इन्फिनाइट है तो उसका एंड पॉइंट्स नहीं होगा, और they are closed. तो स्क्रीन पे जब हम कुछ चीज़ को ड्रॉ करते हैं, जैसे मान लें एक हम लाइन ही ड्रॉ करते हैं, तो ये भी एक तरह का कर्व ही है, ठीक है। ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ये एंडिंग पॉइंट है, या फिर इस तरीके से हम आप, आपको दिखाते हैं, ये भी एक तरीके से कर्व है। तो आपने इसके पहले आपने देखा होगा लाइन जनरेशन एल्गोरिदम कि लाइन जनरेट कैसे करते हैं, तो उसके बीच में बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं। पॉइंट का वैल्यू जब आपको मालूम होता है, पॉइंट की जब कोऑर्डिनेट मालूम हो जाती है, तो फिर आप लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, आप शेप ड्रॉ कर सकते हैं, किसी भी तरह का आप शेप को ड्रॉ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप देखेंगे जब ये कर्व इसकी इनिशियल पॉइंट है, ये स्टार्टिंग पॉइंट है और ये इसकी फाइनल पॉइंट है, that is ending point. तो ये दोनों को छोड़कर इसके जितने भी पॉइंट्स हैं बीच में सबके क्या है, दो दो नेबर्स है। जैसे इस पॉइंट्स का दो नेबर क्या है, ये और ये नेबर्स है, ठीक है। इस पॉइंट्स का क्या नेबर होगा, ये और ये नेबर्स होंगे। इस पॉइंट्स का क्या नेबर होगा, ये और ये। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि ग्राफ में जो कर्व में जो पॉइंट्स होंगे उसके दो नेबर होंगे एक्सेप्ट एंड पॉइंट्स। और इसमें क्या लिखा हुआ पहला वाला डेफिनेशन में, पहले लाइन में, कि a curve is an infinitely large set of points, यानी इसमें बहुत सारे जो पॉइंट्स हो सकते हैं, तो डिपेंड करेगा कर्व कैसा रहेगा। उसके बाद फाइनल लास्ट जो लाइन आपने, आप देखें यहाँ पे, some curves have no end points, कुछ के एंड पॉइंट्स नहीं होते हैं। जैसे कोई अगर बहुत इन्फिनाइट लाइन है, इस तरीके से बहुत है, तो उसके एंड पॉइंट्स नहीं है। आ, या जैसे लाइन या फिर कुछ क्लोज जो ग्राफ हो सकते हैं। तो ग्राफ इस तरीके से देखेंगे आप, ये कर्व जो कर्व है ये इस तरीके से कर्व ये भी हो सकता है, ठीक है। कर्व जो है आपका ये ऐसे भी हो सकता है, लेकिन कुछ जो है जो कर्व जो है इस तरीके से क्लोज भी हो सकते हैं ऐसे करके, या फिर ऐसे करके हो सकते हैं, या फिर इस तरीके से हम सर्कल बनाते हैं तो ये भी कर्व का यूज़ करके बना हुआ रहता है, ठीक है।
जब आप इसको कोऑर्डिनेट को डिटेल्स में आप जब पढ़ेंगे इस तरीके के कर्व को, ग्राफ्स को, तो आपको पता चलेगा कि अगर कोई सर्कल भी आप डिज़ाइन करते हैं तो वो भी कर्व से ही बना हो। जैसे एक यहाँ से एक बनाए, फिर यहाँ से एक बनाए, यहाँ से एक बनाए, तो आप देखें एक यहाँ से यहाँ तक कर्व, फिर एक यहाँ से यहाँ तक कर्व, इस तरीके से कर्व का यूज़ करके ही जो है शेप डिज़ाइन किया जाता है। और computer graphics में खास करके ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लाइन का, ग्राफ्स का, क्योंकि हम graphics में जानते हैं कि कैसे हम ऑब्जेक्ट को मॉडलिंग करें, कैसे ऑब्जेक्ट को हम डिस्प्ले कराते हैं। इसकी रियल लाइफ में बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, बहुत सारे यूजेस हैं। आप cad की बात करें या cam की बात करेंगे तो computer graphics का जो है सारा जो इम्पोर्टेंस जो रोल है वहाँ पे प्ले करती है। तो ये हुआ बेसिक डेफिनेशन कर्व्स की। अब चलिए कुछ आगे दिखाते हैं। स्क्रीन पे हमने तीन एग्जांपल्स आपके यहाँ पे ग्राफ का हमने डिज़ाइन कर रखा है। सबसे पहले फिगर ए में देखेंगे आप कि यहाँ पे जो कर्व है वो दो लाइन का है, एक ये लाइन का, एक ये लाइन का। तो ये इस तरीके से ये भी कर्व है। फिगर बी में आप देखेंगे कि स्ट्रेट लाइन है और एक यहाँ से फिर कर्व है इस तरीके से। तो ये पूरा यहाँ से यहाँ तक कर्व है, तो यहाँ यहाँ के यहाँ तक एक पॉइंट ये हो गया पॉइंट, और फिर यहाँ से यहाँ तक दूसरा हो गया, ठीक है। उस तरीके से फिगर सी में सेम चीज़ है, बट यहाँ पे आप देखेंगे कितने सारे लाइन्स हो सकते हैं यहाँ पे। तो ये जो है डिफरेंट टाइप्स जो है एग्जाम्पल्स है, ये पॉइंट्स है सारे एग्जाम्पल कर्व्स के। तो डिफरेंट जब आप ऑब्जेक्ट को modeling modeling करेंगे, सीखेंगे कैसे ऑब्जेक्ट को मॉडल किया जाता है, तो वहाँ पे आपको ये जो कंसेप्ट है और भी क्लियर हो जाएगा। तो ये एग्जाम्पल से समझ में आ ही गया होगा कि कर्व कैसे डिज़ाइन करते हैं। याद रखें यहाँ तो फिगर है, लेकिन आपको कर्व डिज़ाइन करने के लिए आपके पास कोऑर्डिनेट वैल्यू होनी चाहिए। आगे देखते हैं अब टाइप्स ऑफ कर्व्स। कर्व के भी टाइप होते हैं, ठीक है। आप जब आप बुक में जाएंगे, इसके टेक्स्ट बुक को देखेंगे तो वही सारे पॉइंट्स हैं जो यहाँ पे मैंने मेंशन कर रखा है। सबसे पहला टाइप जो है इम्प्लिसिट कर्व्स है, उसके बाद एक्सप्लिसिट एक्सप्लिसिट कर्व्स है, फिर पैरामेट्रिक कर्व्स है। ये तीन तरीके के जनरल टाइप्स होते हैं कर्व के, ठीक है। अब इम्प्लिसिट कर्व्स में कौन सा फार्मूला यूज़ होता है, एक्सप्लिसिट कर्व में कौन सा फार्मूला है, पैरामीटर्स में कौन सा फार्मूला है। आज की वीडियो में सिर्फ डिस्कस करेंगे कि फार्मूला क्या होते हैं। जैसे हम बेजियर कर्व शुरू करेंगे तो आपको बताएंगे इसकी और डिटेल्स में। यहाँ देखें इम्प्लिसिट कर्व्स क्या होता है, सबसे पहले देखेंगे। यहाँ पे हमने एक कर्व को डिज़ाइन कर रखा और इसके सारे बीच में बहुत सारे पॉइंट्स हैं और इसके जो है साइड में भी पॉइंट्स हैं। तो ये जो पॉइंट्स इसमें है that is implicit. अगर पॉइंट्स जो है अगर कर्व में है तो उसको हम इम्प्लिसिट कहते हैं। और इसकी जो वैल्यू फाइंड करते हैं F X Y equal to zero, that means यहाँ पे जो है ये फंक्शन जो है वो क्या सिंगल सिंगल रियल नंबर जो है रिटर्न करेगा। फंक्शन क्या रिटर्न करेगा, सिंगल रियल नंबर जो है रिटर्न करेगा इस फंक्शन के माध्यम से। अभी इसको हम आगे अगले वीडियो में ज़रूर बताएंगे कि कैसे इसको फाइंड करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखें एक्सप्लिसिट कर्व्स क्या होते हैं। इसमें क्या है, y का formula y equal to F x, that means y का जो वैल्यू होगा वो x पे डिपेंड होगा। That means x का जो भी वैल्यू हम पुट करेंगे y जो निकलेगा वो x के ही अकॉर्डिंग निकलेगा, ठीक है। So in this function a single value y is computed, यानी कि y का ही सिंगल वैल्यू हम इस फंक्शन से निकालते हैं।
मैंने भी आपको कहा कि कर्व भी डिज़ाइन करने के लिए आपको वैल्यू चाहिए। तो ये हो गया एक्सप्लिसिट कर्व्स और पहला है इम्प्लिसिट कर्व्स, ठीक है। उसके बाद देखें पैरामेट्रिक कर्व्स। अब पैरामेट्रिक या पैरामीटर्स आप पढ़े हैं पहले भी कि अगर कुछ पैरामीटर्स यानी कुछ आर्गूमेंट्स पास करते हैं तो दैट इज़ पैरामीटर कहलाता है वो। तो पैरामेट्रिक कर्व्स में क्या होता है, इसमें देखें एक पैरामेट्रिक ये जो है टी एक्स्ट्रा है, ये फार्मूला है, ये जो है इसी को टी को हम पैरामेट्रिक कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक्स टी है वाई टी, इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। अगर एक्स की कोऑर्डिनेट हमको फाइंड करना है तो यहाँ लिखेंगे एफ एक्स और टी, ये अलग से एक पैरामीट्रिक वैल्यू होगा, ठीक है। अगर वाई की कोऑर्डिनेट हमें निकालना है तो एफ वाई टी एक वैल्यू होगा। जेड की कोऑर्डिनेट निकालना है तो एफ वाई, सॉरी यहाँ पे एफ जेड हो जाएगा, एफ जेड और यहाँ पे टी, ठीक है। तो ये टी जो है ये पैरामीटर है, यानी कि इसको एक तरह का थर्ड वैल्यू कह सकते हैं, एक्स वाई को छोड़कर टी जो है तीसरा वाला है। तो ये जब हमारे पास रहेगा पैरामीट्रिक वैल्यू रहेगा तो फिर हम पैरामीट्रिक कर्व्स का जो है हम फार्मूला के माध्यम से फार्मूला ये जो है हम इसको निकाल सकते हैं। तो ये फार्मूला जो है ये बेसिकली टू डी के लिए था, और अगर थ्री डी के लिए कोऑर्डिनेट निकालना है तो इस तरीके से थ्री डी ऑब्जेक्ट के लिए, थ्री डी ज्योमेट्री के लिए हम इस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। तो आपने देखा टाइप्स ऑफ कर्व्स जो है एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कर्व्स को डिफाइन करना है, कर्व्स के कितने टाइप्स होते हैं, उसकी फार्मूला क्या होते हैं, आ, तो आप इसको आप आपने मेंशन कर देना, आपको एक्सप्लेन कर देना फार्मूला के साथ। अगले वीडियो में आपको हम बताते हैं कि इसकी क्या एप्लीकेशंस है, और साथ ही साथ बेजियर कर्व क्या होते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसलिए कि जब आप ये पढ़ेंगे modeling and rendering पढ़ेंगे तो डिफरेंट टाइप्स को जब मॉडलिंग किया जाएगा तो उसके पहले हम लोग को सीखना ज़रूरी होता है कि बेजियर कर्व क्या होते हैं, ठीक है। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं उसी टॉपिक से related. Thank you very much.